हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं UnoGulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं अपने जीमेल अकाउंट का अगर पासवर्ड भूल गए हैं तो उसे रिकवरी कैसे करें, रीसेट कैसे करें, नया पासवर्ड कैसे बनाएं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चले चलते हैं अब टॉपिक के तरफ। अब हम आ गए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन के तरफ। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल पे जा सकते हैं या क्रोम ब्राउज़र पे। अभी फ़िलहाल हमारे पास आईफोन है तो हम चले जाएंगे सफारी पे। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा तो सिंपली हम चले जाएंगे गूगल पे। उसके बाद हम गूगल पे सर्च कर लेंगे G M A I L Gmail login, L O G I N Gmail login, Gmail login करके हम सर्च कर लेंगे। उसके बाद सिंपली कुछ इस तरह का वेबसाइट आपके पास आ जाएगा। तो फर्स्ट वाला नहीं, सेकंड वाला आप देख रहे हैं गूगल अकाउंट साइन इन, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का आपके पास इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे टैप कर लेंगे ईमेल जिसका आप पासवर्ड भूल गए हैं, जो सा भी जीमेल है आपका जिसका पासवर्ड भूल गए हैं ये वो यहाँ पे टैप कर लेंगे। जैसे मेरा एक ईमेल है, मैं पासवर्ड उसका भूल गया हूँ तो यहाँ पे टैप कर रहा हूँ। टैप करने के बाद सिंपली हम सर्च कर लेंगे, और सॉरी नेक्स्ट कर लेंगे। उसके बाद आपसे वो पासवर्ड मांग रहा है, तो पासवर्ड आपके पास तो है नहीं, भूल गए, तो सिंपली हम क्या करेंगे, फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपसे मांग रहा है कोई लास्ट का कोई भी डिजिट आपको मालूम है तो आप टाइप कर सकते हैं लास्ट पासवर्ड। मैं रेंडमली कुछ भी गलत टाइप कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मालूम है ही नहीं। टाइप करके हम नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते ही कुछ इस तरह के आपके पास इंटरफेस आएगा। तो सिंपली वो नया पासवर्ड आप बना सकते हैं, कह रहा है क्रिएट पासवर्ड, तो आप नया पासवर्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप नया पासवर्ड बना लें। फिर सिंपली नीचे आप चले जाए, कंफर्म कर दे, जो आपने ऊपर पासवर्ड लिखा है सेम नीचे लिख दें। उसके बाद आप या तो सेव कर सकते हैं फ़ोन के अंदर पासवर्ड, उसके लिए सेव पासवर्ड पे कर लेंगे, या तो स्किप कर दें। हम सिंपली स्किप कर देंगे दोस्तों, स्किप पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो सिक्योर माई आईडी पे क्लिक कर सकते हैं या आप कंटिन्यू पे, हम सिंपली कंटिन्यू कर लेंगे।
कंटिन्यू करते ही आपका आईडी का पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा है वेलकम अनीस राज, जैसे मेरा आईडी का नाम था अनीस राज, और आपका आईडी का पासवर्ड क्रिएट हो चुका है सक्सेसफुली। अब यहाँ से सारे एक्टिविटी आप चेक कर सकते हैं। आप अपना प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, data recovery, data and privacy check कर सकते हैं, सिक्योरिटी चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपने पासवर्ड बनाना सीख लिया। Thanks for watching.